नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे चैनल पर आज हम बात करेंगे प्रिग्नेंसी के च्छटे महीने के बारे में च्छटे महीने में दिखने वाले लक्षन, बच्चे के विकास और शरीर में होने वाले कुछ बदलावों के बारे में प्रिग्नेंसी का छटा महिना यानि आपकी दूसरी तिमाई खतम होने में सिर्फ एक महिना बैचा है प्रिग्नेंसी के दोरन महिलाओं को हर महिने नए अनुभवों का सामना करना पड़ता है प्रिगनेंसी के छटे महीने में भी महिलाओं को कहीं तरह के नए लक्षनों और बदलावों से जूजना पड़ता है आईए जानते हैं प्रिगनेंसी के कुछ लक्षनों के बारे में प्रिगनेंसी के छटे महीने में दिखने वाले कुछ लक्षन प्रिगनेंसी के छटे महीने में पैरों टकनों और हातों पर सूजन दिखाई दे सकती हैं सूजन घरबावस्ता से जुड़ा एक आम लक्षन है प्रिगनंसी के छटे महिने में घरबाश्या का अकार बढ़ने लगता है इससे में वेट के निचले हिस्से पर दबाव पड़ता है ऐसे में आपको अपच की समस्चाएं प्रेसान कर सकती है और इस महिने के दोरान बच् की जरूरत पढ़ती है ऐसे में आपको जादा भूक लग सकती है और ऐसे में आपको बार बार खाने की क्रेविंग हो सकती है इस महिने आपको खराटों की समस्चाएं शूरू हो सकती है प्रेगनंसी के छटे महिने में आपको पीठ के दर्द का भी अनुभव हो सकता है इस प्रिगनेंसि के च्चटे महीने पेट के नीचले हिस्से पर एसे में स्ट्रेच्च मार्क यसे में जलिन की दोस्जा सकती एं और ऐसे में महिलाओं का तेजी से mood swing हो सकता है च्छटे महीने में शिशु बड़ा हो जाता है ऐसे में उसकी किक आपको महसूस हो जाती है अब हम बात करेंगे प्रेगनेंसी के च्छटे महीने में शिशु के विकास के बारे में प्रेगनेंसी के 20 से 24 अपताह के बीच में शिशु में बहुत बदलावाते हैं जिनें आप महसूस करती है इस दोरन आपका शिशु घरब में हरकत करना शुरू कर देता है वह भार की आवाजों को सुन सकता है और उनके अनुसार परती किरिया भी दे सकता है प्रेगनेंसी के छटे महीने के दोरन शिशु किस तरह से विकास करता है शिशु इस दोरन हिचकियां लेना शुरू कर देता है और अपना अंगुठा चूज सकता है स्किन की पारदेशर्ता इस महीने खतम हो जाती है और इस दोरानम शिशु का दिमाग तेजी से विक्सित होता है अभी शिशु के फेफडे विक्सित नहीं हुए होते हैं शिशु की वास्त्विक बाल और नाखुन उगने शुरू हो जाते हैं इस वक्त तक शिशु के लगबग सभी अंग तियार हो चुके होते हैं और स्किन लाल और जूरीदार होती है जिस पर मुलायम बालो की एक परत होती है उसके सोने और जागने का एक पैटरन बन जाते हैं जिसे आप महसूस कर सकती हैं शिशु के पेट में मिक्कोनियम नाम का काला पदार जम होना शुरू होता है जो उसका पहला मल बनता है प्रिगनेंसी के छटे महीने के अन तक शीशू लगबग 10 से 15 इंच लंबा हो जाता है और प्रिगनेंसी के इस महीने में शीशू का वजन लगबग 500 से 700 गराम होता है इस दोरन शीशू अपने आप सांस नहीं ले पाता यही कारण है कि प्रिमेच्च और जनम होने पर शीशू को इनक्यूबेटर में रखा जाता है ऐसी जनकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर जरूर केजिए और कमेंट में अपनी राए जरूर दीजिए थैंक यू फूर वचिंग